नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। और दोस्तों आज का ये वाला जो वीडियो है ना, इस वीडियो का जो टॉपिक है हमारा वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और आपके लिए नॉलेजेबल और साथ ही साथ प्रॉफिटेबल होने वाला है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि आप ChatGPT का इस्तेमाल करके, यानी कि जो एआई टूल है उसका इस्तेमाल करके आप blogging कैसे स्टार्ट कर सकते हैं घर बैठे, वो भी अगले 20 से 25 मिनट में। देखिए आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रैक्टिकल बताने वाला हूं कि पहले तो आप ChatGPT का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। मैं आपको इसके अंदर यह भी बताऊंगा ChatGPT होता क्या है, एआई टूल, और आप उसको इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ChatGPT का इस्तेमाल करके आप डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स पे आप एक ऑटोमेटिक ब्लॉग को कैसे लिख सकते हैं, जिसमें आपको खुद को ब्लॉग नहीं लिखना पड़ेगा। ChatGPT अगर आप blogging स्टार्ट करना चाहते हैं तो खुद आपके लिए ब्लॉग लिखेगा। अब वो आप कैसे लिख सकते हैं ChatGPT का इस्तेमाल करके, वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ChatGPT से आपने जो ब्लॉग लिखा है उसको आप कैसे अपना एक free blog बना के, जिसमें आपको कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करना, आप कैसे free blog बना के उस पर अपना ब्लॉग जो आपने ChatGPT पे लिखा है वो कैसे आप पोस्ट कर सकते हैं। और उसके बाद अपने ब्लॉग का आप स्टेप बाय स्टेप SEO करके आप उस ब्लॉग को कैसे पोस्ट करके हर महीने आप उससे अच्छी इनकम घर बैठे कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊं इसके अंदर आपकी बिल्कुल जीरो मेहनत है। आप इसको पार्ट टाइम भी शुरू कर सकते हैं, विदाउट इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। और अगर आप एक स्टूडेंट है, हाउसवाइफ है, जॉब पर्सन है, तो आप इसको आसानी से शुरू करके हर महीने 20 से पच्चीस हजार रुपए की कमाई आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वाला वीडियो आपके लिए खास और इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखोगे, सीखोगे, काम करोगे तो 100% आपको भी कमाई होना स्टार्ट हो जाएगी। कमाई नहीं होगी तो कम से कम आपको नॉलेज तो जरूर मिलेगा। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। और पहली बार मेरे चैनल पे आए, अभी तक आपने भाई के चैनल को सपोर्ट नहीं किया है तो प्लीज सपोर्ट करिएगा। उसके लिए आपको लाइक करना है, वीडियो शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हमारा इस चैनल का टारगेट है 1 मिलियन का। अगर आपको लगता है कि हमारा चैनल 1 मिलियन के लायक है तो प्लीज सपोर्ट करिएगा। चलिए अब हम शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले जाना आपको गूगल पे एंड यहां पे आपको दोस्तों टाइप करना है एक website open dot A I dot chat करके, या फिर दोस्तों chat dot open A I dot com आप यहां पे टाइप कर सकते हैं। तो यहां पे देखिए दोस्तों open A I dot com आपके सामने आ चुका है वेबसाइट। सिंपली आपको करना क्या है दोस्तों, इस वाली Official website के लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करोगे, नीचे आप स्क्रॉल डाउन करिए और यहां पे देखिए ChatGPT का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो सिंपली दोस्तों आपको ChatGPT के ऊपर क्लिक करना है। ChatGPT के ऊपर दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए ट्राई ChatGPT का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब आप यहाँ देख सकते हैं chat dot open A I dot com जो ChatGPT का Official website है या यूआरएल है वो आपके सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। जैसे दोस्तों आपके सामने ChatGPT ओपन होगा, यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले वेरीफाई you are human, तो हम एक आदमी हैं तो मैंने यहाँ पे इसको क्लिक कर दिया।
अब जैसे आप इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए वेलकम टू ChatGPT आपके सामने आ चुका है। सबसे पहले अगर आप ChatGPT का इस्तेमाल करके ब्लॉग लिखना चाहते हैं और उससे blogging करके इनकम जनरेट करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो आपको ChatGPT का अकाउंट सेटअप करना पड़ेगा। मिनटों में आप सेटअप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको लॉगिन और साइन अप, साइन अप का बटन दिखेगा। तो अगर आप पहली बार आए तो साइन अप बटन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद आपको करना क्या है, आपका एक ईमेल अकाउंट, यहाँ पे देखिए ईमेल यानी कि गूगल अकाउंट्स की मदद से डायरेक्ट लॉगिन करना है। आपका एक फोन नंबर चाहिए, उससे आपका फोन नंबर यहाँ पे वेरीफाई करना है और बस आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है ChatGPT का, तो यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्ट लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे वेलकम बैक का ऑप्शन आपके सामने आ चुका है और यहाँ पे मैं कंटिन्यू विद गूगल दोबारा से मैं क्लिक करता हूँ और मेरे एक अकाउंट से मैं यहाँ पे देखिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे अभी आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा ChatGPT का अकाउंट जो है वो मैंने लॉगिन कर लिया है। इस प्रकार से आप ChatGPT का अकाउंट कुछ ही सेकंड्स में या मिनटों में लॉगिन कर सकते हैं। देखिए कुछ पुराने वीडियोस मैंने आपके लिए अपलोड कर रखे हैं मेरे चैनल पर, आप जाके उनको देख सकते हैं। उसके अंदर मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप ये भी बताया था कि ChatGPT का इस्तेमाल करने के लिए आप अपना अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसके बाद आप ChatGPT को बड़े ही आसानी से कैसे यूज कर सकते हैं। तो मैंने दो वीडियोस ऑलरेडी ChatGPT के ऊपर बना रखे हैं, आप जाके उनको देख सकते हैं। अब यहाँ पे ChatGPT का ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है, दोबारा नेक्स्ट बटन पे और डन बटन पे क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे या, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने ChatGPT ओपन हो चुका है। अब देखिए ChatGPT पे आप कैसे पहुंच सकते हैं यहां तक, वो मैंने आपको बता दिया है। और मैं आपको बता दूं इस वीडियो का हमारा जो पहला स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हम चलते हैं अगले स्टेप में, और अगला स्टेप कौन सा रहेगा दोस्तों हमारा? अगला स्टेप रहेगा blogging के लिए हमें यहाँ पे ब्लॉग लिखना पड़ेगा। अब देखिए कई सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि अगर हम यहाँ पे ब्लॉग लिखना चाह रहे हैं या फिर लिखेंगे तो वो हमें किस पे लिखना है, कौन सा कीवर्ड हम चूज करना चाह रहे हैं। तो देखिए मैं आपको पहले तो ये बताना चाहूंगा कि अगर आप blogging करना चाहते हैं ChatGPT का इस्तेमाल करके तो आपको एक नीश चूज करना पड़ेगा। नीश यानी कि जैसे कि आप ट्रैवल पे blogging कर रहे हैं, आप फूड blogging कर रहे हैं, या फिर आप दोस्तों डिजिटल blogging कर रहे हैं, इंटरनेट से रिलेटेड blogging कर रहे हैं, पॉलिटिशियन से रिलेटेड blogging कर रहे हैं। जैसा आपको नीश पसंद है वैसा ही आपको यहाँ पे एक नीश चूज करना पड़ेगा और उससे से रिलेटेड आपको कुछ कीवर्ड्स को रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है, और उसी के ऊपर आप यहाँ पे ब्लॉग लिख सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बता दूं यहाँ पे फेमस डायरी डॉट कॉम जो आप देख रहे हैं ये हमारा ऑलरेडी ब्लॉग बना हुआ है और ये ब्लॉग जो आप देख रहे हैं ये है ट्रैवल नीश पे। ये देखिए इसमें आप देख सकते हैं पूरा का पूरा ट्रैवल नीश है और मैं आज इस वीडियो में जो ब्लॉग लिखने वाला हूं वो भी मैं आपको ट्रैवल नीश से रिलेटेड लिख के बता दूंगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए आपको करना क्या है, एक कीवर्ड रिसर्च करना। जैसे मैं यहां पर लिखता हूं top five places to visit in राजस्थान, ठीक है। और मैंने यहाँ पे एंटर बटन पे क्लिक किया। अब इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ कीवर्ड जो है लेना है और उस कीवर्ड के ऊपर फिर आप ब्लॉग लिख सकते हैं। तो जो आपका नीश आपने चूज किया है जिसके ऊपर आपको ब्लॉग लिखना है वो आप यहाँ पे जो है कीवर्ड ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कीवर्ड ले चुका हूं top five places to visit in Rajasthan. और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए न्यू चैट के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए इसको कॉपी पेस्ट कर देंगे। मैंने इसको कॉपी पेस्ट किया एंड मैं सिंपली एंटर बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे एंटर बटन पे मैं क्लिक करूंगा, देखिए top five places to visit in Rajasthan. अब मेरे सामने यहाँ पे जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, जैसलमेर और पुष्कर करके पांच फेमस प्लेसेस आ चुके हैं राजस्थान के, जहां पे आप विजिट कर सकते हैं, घूम सकते हैं। और अब मैं ये वाला ब्लॉग जो है यहाँ पे कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप लिखूंगा और उसके बाद मैं इसको blogging करके जो है पैसा कमाऊंगा। अब देखिए यहाँ पे जयपुर आ गया, आपको जयपुर के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो यहाँ पे देखिए जयपुर पिंक सिटी, मैं इसको टाइप करूंगा, एंटर बटन पे क्लिक करूंगा। अब इसके ऊपर हमारा एक कंप्लीट छोटा सा जो ब्लॉग है वो लिख के देगा हमें ChatGPT. ये देखिए ChatGPT जयपुर के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है, यहाँ पे घूमने के लिए जो बेस्ट बेस्ट चीजें हैं वो हमें यहाँ पे दे चुका है। इसी प्रकार से हम यहाँ पे एक एक करके सभी पांच जो हमारे फेमस प्लेसेस हैं, जैसे उदयपुर है, उन सब के बारे में हम यहाँ पे एक एक करके सारी जानकारी ले लेते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एक कीवर्ड था top five places to visit in Rajasthan, और वो टॉप फाइव प्लेसेस जो राजस्थान में फेमस है, जहां पे घूम सकते हैं लोग, वो सभी टॉप फाइव प्लेसेस की जो जानकारी है वो यहाँ पे हमें ऑलरेडी मिल चुकी है और हम इसके बारे में कंप्लीट ब्लॉग भी लिख चुके हैं। और ये मैं आपको बता दूं हमारा दूसरा स्टेप कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, जिसमें आपको सिर्फ अभी पांच दस मिनट लगे होंगे। मात्र दस मिनट में आपने ChatGPT क्या होती है उसका इस्तेमाल करना सीख लिया और उसके बाद आप इससे ब्लॉग कैसे लिख सकते हैं वो आपने सीख लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट है कि भैया आपने जो ब्लॉग लिखा है उसको आप ब्लॉग बना के पोस्ट कैसे कर सकते हैं और उसके बाद आप उस पर ट्रैफिक कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। पहला तो है आप इसको free blog बना के ट्राई कर सकते हो, वहां पे पोस्ट कर सकते हो। दूसरा है अगर आपके पास कोई पेड ब्लॉग है, जैसे कि हमारे पास है यहाँ पे फेमस डायरी डॉट कॉम, वैसे ही आपके पास कोई पेड ब्लॉग है, वहां पे आप blogging कर रहे हैं, वहां पे आपका मोनेटाइज है ब्लॉग, तो वहां पे भी आप इसको पोस्ट कर सकते हो, ठीक है। अब 99% लोगों के पास ब्लॉग नहीं होगा ऑलरेडी, तो कोई बात नहीं है, मैं आपको free blog का ऑप्शन दे देता हूं, आप फ्री blogging में भी आप ये ट्राई कर सकते हो। और मैं आपको एक ऐसा वेबसाइट या एक ऐसे पोर्टल के बारे में बताने वाला हूं जहां पे आप फ्री blogging करोगे तो भी आपका ब्लॉग मोनेटाइज हो जाएगा और वहां से आपको इनकम भी जनरेट हो जाएगी, ठीक है, अगर आप ट्रैफिक लाने में सफल होते हैं तो।
ठीक है। बाद में आप चाहो तो पेड ब्लॉग बना लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको ब्लॉग बनवाना है, स्टेप, सेटअप करवाना ब्लॉग, तो आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं। नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, हमारे वीडियोस में भी आप नंबर देख पाएंगे। और ब्लॉग हमारे टीम से आप सेटअप करवा सकते हैं फाइव टू सिक्स थाउजेंड में, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, जिसमें हम आपको वेबसाइट और डोमेन भी फ्री प्रोवाइड करेंगे। छह से आठ हजार में आपको ब्लॉग मिल जाएगा कंप्लीट सेटअप होके। तो हमारी टीम को आप कॉल कर सकते हैं और आप बोलना कि इस वीडियो में सर ने बोला था कि छह से आठ हजार में हमें ब्लॉग चाहिए, तो वो ब्लॉग आपको मिल जाएगा। अब हम चलते हैं दोस्तों यहाँ पे फ्री ब्लॉग की तरफ। तो देखिए फ्री में आप एक ब्लॉग सेटअप कर सकते हैं ChatGPT का ब्लॉग पोस्ट करने के लिए, और उसके बाद आप उस पर मोनेटाइजेशन करके इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। तो वो कैसे और कहां से कर सकते हैं मैं आपको जानकारी दे देता हूं। देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, दोबारा से जाना न्यू टैब में और यहां पे आपको टाइप करना दोस्तों ब्लॉगर और सिंपली आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। ब्लॉगर डॉट कॉम आ गया, आ गया आपके सामने। अब आपको करना क्या है, इस Official website के लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों Official website के लिंक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लॉगर डॉट कॉम के ऊपर हमारा ऑलरेडी ब्लॉग बना हुआ है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक नया ब्लॉग स्विच करके बनाएंगे। तो देखिए नया ब्लॉग बनाने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, अगर आप ब्लॉगर डॉट कॉम पे दोस्तों अपना ब्लॉग बना रहे हैं तो सबसे पहले आपका जो मेल आईडी है उससे आपको यहाँ पे लॉग इन करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी मेल आईडी से ऑलरेडी हम ब्लॉगर डॉट कॉम में लॉग इन है। जैसे दोस्तों आप ब्लॉगर डॉट कॉम में लॉगिन करेंगे आपकी मेल आईडी से, यहाँ पे करना क्या है, देखिए मेरा ऑलरेडी ब्लॉग बना हुआ है, वैसे आपके सामने ऐसे आएगा। न्यू ब्लॉग पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगा टाइटल करके। तो अब देखिए यहाँ पे आपको टाइटल में डालना क्या है, टाइटल में डालना है जो आपका नीश है जिसपे आप ब्लॉग सेटअप करना चाहते हैं। तो यहाँ पे ट्रैवल गाइड 2023 मैंने ये वाला इसको टाइटल दे दिया। अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूं, नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देता हूं। एड्रेस में भी दोस्तों मुझे यही डालना है, ट्रैवल गाइड 2023। अब ये देख सकते हैं sorry this blog address is not available, यानी कि किसी ने इस ब्लॉग को यानी कि इस एड्रेस को ऑलरेडी ले लिया है। तो मैं यहाँ पे इसको चेंज कर देता हूं, टूर इंडिया टूर कर लेते हैं, इंडिया इंडिया टूर गाइड 2023। तो ये देखिए हमें ये एड्रेस मिल रहा है। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है, सेव बटन पे क्लिक करके, और जैसे दोस्तों सेव बटन पे क्लिक करेंगे हमारा जो नया ब्लॉग है वो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से सेटअप हो जाएगा। बस बड़ी आसानी से आप ब्लॉगर डॉट कॉम पे ब्लॉग बना सकते हैं एक दो क्लिक्स में। और ये देखिए अभी हमारा ट्रैवल गाइड करके हमारा जो ब्लॉग है वो यहाँ पे बन चुका है। अब ब्लॉग बनने के बाद देखिए कुछ आ, आ, अगर आप नया ब्लॉग सेटअप करते हैं तो कुछ आपको सेटिंग्स भी करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे सेटिंग्स के लिए देखिए करना क्या पड़ेगा, आपको जाना है सेटिंग्स में, और यहाँ पे देखिए हमारे ब्लॉग का टाइटल है ट्रैवल गाइड। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको tour tour India tour guide, ठीक है, इंडिया टूर गाइड 2023 एंड मैंने इसको सेव बटन पे क्लिक करके सेव कर देना। सेव बटन पे क्लिक किया, सेव हो चुका है। अब आपका डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ डालना है, जैसे कि ये ट्रैवल ब्लॉग है, ये वो, आप इसमें ये लिखेंगे वो लिखेंगे, आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जानकारी देनी है। उसके बाद देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे लैंग्वेज दिखेगा, तो लैंग्वेज हमारा इंग्लिश है और यहाँ पे नीचे आप अडल्ट कंटेंट, तो हम इसमें कोई भी अडल्ट कंटेंट नहीं लिखेंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पे गूगल एनालिटिक्स आईडी, तो अभी तो हमारे पास नहीं है, कोई बात नहीं, हम इसको छोड़ देते हैं। विजिबल टू सर्च इंजन, तो आप इसको ऑन कर दीजिएगा। ब्लॉग एड्रेस आपको दिख ही रहा है, ठीक है। कस्टम डोमेन अभी हमारे पास नहीं है, अगर आप बाद में चाहें तो इसको कस्टम डोमेन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। H T T P S redirect, ये आप इसको ऑन रखिएगा। एंड यहाँ पे ब्लॉग एडमिन एंड ऑथर, तो हमारा जो भी आ, मेल आईडी में जो भी नाम है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। एंड इनविटेशन वगैरह आपको नहीं रखना है। रीडर एक्सेस आपको पब्लिक रखना है, ठीक है, कोई भी आपका ब्लॉग पढ़ सकता है, आपको प्राइवेट या कस्टम नहीं रखना। उसके बाद देखिए यहाँ पे maximum post to main page, तो आपको यहाँ पे सेवन जो पोस्ट है वो आप रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद जो भी यहाँ पे बाकी सेटिंग्स है वो आई थिंक सारी की सारी सही है। यहाँ पे टाइम जोन आप देख सकते हैं, एक बार टाइम जोन आप जरूर चेंज कर दीजिएगा। मैं इसको नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं इंडिया स्टैंडर्ड टाइम कोलकाता, ये हमें मिल रहा है। मैं इसको क्लिक करता हूँ और सेव बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये देखिए हमारा टाइम जोन भी चेंज हो चुका है और हमारी डेट जो फॉर्मेट है वो भी ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे आप ब्लॉग लिख सकते हो। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है मेटा टेक्स्ट, तो इनेबल सर्च डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है enable custom robot dot T X T, आप इनको चाहे तो वैसे ऑन कर सकते हैं। और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है enable custom ads dot T X T, वैसे अभी हमारा मोनेटाइजेशन ऑन नहीं हुआ यहाँ पे, तो आप इसको बंद भी रखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके अलावा आप यहाँ पे और चीज़ें देख रहे हैं, जो सेटिंग्स देख रहे हैं वो कोई बात नहीं, आपको जैसा रखना है वैसे की वैसे आप रख सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखेंगे, जैसे पोस्ट ऑप्शन दिखेगा, तो पोस्ट ऑप्शन में जो आप न्यू पोस्ट करेंगे वो आपको दिखेगा। यहाँ पे आपको जिस स्टेटस आपको ऑप्शन दिख रहा है, जो आपका एनालिटिक्स है, जहाँ पे फॉलोअर्स, पोस्ट, कमेंट, वो सारी चीज़ें आपको दिखने वाली, रिपोर्टिंग वगैरह। यहाँ पे आपको कमेंट दिखने वाले हैं, यहाँ पे आपको अर्निंग ऑप्शन दिख जाएगा, जिसमें अगर आपका चैनल, आपका सॉरी ब्लॉग मोनेटाइज होता है तो यहाँ पे देखिए आप डायरेक्ट एडसेंस अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और आप अपनी ब्लॉग को एडसेंस के साथ लिंक कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको पेजेस ऑप्शन दिख जाएगा, जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के पेजेस बनाना चाहते हैं, जैसे राजस्थान हो गया, इंडिया हो गया, या फिर दिल्ली हो गया, पंजाब हो गया, अलग अलग पेजेस बनाना चाहते हैं और उसके बारे में ब्लॉग लिखना चाहते हैं, तो यहाँ पे पेजेस ऑप्शन हो गया। ये आपका लेआउट ऑप्शन है, जिसको आप चेंज मत करना, जैसा है वैसे के वैसे रहने दीजिएगा। थीम ऑप्शन आपको दिख जाएगा, थीम ऑप्शन जो अभी है हमारे पास फ्री वाली, उसी को हम रहने देते हैं, हम इसमें कोई चेंजेस नहीं करेंगे। उसके अलावा हमने यहाँ पे सेटिंग्स ऑप्शन देख लिए हैं और यहाँ पर रीडिंग लिस्ट हमें नहीं देखना। तो हमारा जो ब्लॉग है वो प्रॉपर तरीके से वैसे रेडी हो चुका है, इसमें इससे ज़्यादा कुछ होता नहीं है। अगर आप और ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप करिए अपने ब्लॉग्स में, यानी कि आप अपना लिखने का तरीका या फिर आप अपना SEO करने का तरीका बेटर करेंगे तो भैया आपका काम हो जाएगा।
तो देखिए मैं आपको बता दूं, हमारे तीन स्टेप्स समथिंग समथिंग कंप्लीट हो चुके हैं। हमने ChatGPT को इस्तेमाल करना सीख लिया, हमने ब्लॉग लिख लिया और हमने एक फ्री ब्लॉग भी बना लिया। अब है हमारा नेक्स्ट स्टेप और वह दोस्तों हमने ChatGPT से जो ब्लॉग लिखा है उसको हम यहाँ पे ब्लॉगर डॉट कॉम पे लाएंगे और यहाँ पे पोस्ट करेंगे ताकि हमें पैसे मिले उससे। तो उसके लिए करना क्या है, देखिए आपको यहाँ पे न्यू पोस्ट का ऑप्शन दिख जाएगा। सिंपली न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपका टाइटल ऑप्शन दिख रहा है और ये आपका डिस्क्रिप्शन ऑप्शन है। तो हम कैसे लिखते हैं देखिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको दोस्तों जाना ChatGPT पे एंड यहाँ पे हमारा main keyword top five places to visit in Rajasthan, उसको हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ पे आप इसको सिंपली पेस्ट कर दीजिए। बस इतना सा काम आपको करना है और जो भी आपके ये फर्स्ट लेटर है उसको आप चाहें तो कैपिटल में कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए मैं इस इनको कैपिटल में कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे चाहे तो कुछ लिख सकते हैं, जैसे इंडिया टूर गाइड करके मैं लिख देता हूँ, इंडिया टूर गाइड 2023। इस प्रकार से आप ब्लॉग का नाम लिख सकते हैं, आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, आप इसको वापस से कॉपी कर दिएगा और हमें सबसे पहले यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इसको पेस्ट करना है। और हम क्या करेंगे, इसको बोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम इसको हेडलाइन बनाएंगे, हेडलाइन करके। और ये देखिए हमारी हेडलाइन बन चुकी है। और हेडलाइन को हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बीच में इसको लेके जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सेंटर में इसको मैं ले लेता हूँ। इस प्रकार से दोस्तों आप अपना ब्लॉग लिखना जो है स्टार्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे सबसे पहले टाइटल लिखा और उसके बाद यहाँ पे top five places to visit in Rajasthan करके हमने यहाँ पे ये हेडलाइन दे दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम जाएंगे top five places to visit in Rajasthan और अब यहाँ पे देखिए टॉप फाइव प्लेसेस हमें यहाँ पे मिल रहा है। उससे पहले हम एक राजस्थान के बारे में छोटी सी जानकारी लिख लेते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे राजस्थान के बारे में, ठीक है, आर एच, ये देखिए राजस्थान मैंने लिखा एंड उसके बाद राजस्थान का जो इंफॉर्मेशन है वो हमें यहाँ पे ChatGPT लिख के दे रहा है। और ये इंफॉर्मेशन अब, अब हम क्या करेंगे, हम हम अपने ब्लॉग में स्टार्टिंग में लिख देंगे ताकि हमारा जो ब्लॉग है वो रीड करने में लोगों के लिए आसान हो जाएगा और हमारा जो SEO का जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो भी हम तरी, एक तरीके से फॉलो करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने राजस्थान के बारे में लिख दिया। अब मैं इसको क्या करता हूँ, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से पेस्ट करना है, बस आपका काम हो गया। उसके बाद दोस्तों करना क्या है, ये जो आपने लिखा है ना टेक्स्ट राजस्थान के बारे में, तो यहाँ पे आपको एक राजस्थान का इमेज भी लगाना है और उसके पीछे हम लगाएंगे अल्ट टेक्स्ट ताकि हमारा SEO का जो और एक रूल है वो कंप्लीट हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, हम यहाँ पे जाएंगे न्यू टैब पे एंड यहाँ पे हम राजस्थान करके एक इमेज हम लोग सर्च करेंगे। तो राजस्थान मैंने टाइप किया एंड यहाँ पे इमेज पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे हम कॉपीराइट फ्री इमेजेस लेंगे। तो हम टूल्स पे क्लिक करते हैं, राइट्स पे क्लिक करते हैं एंड क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस वाला आपको सेलेक्ट करना है। और उसके बाद जो भी आप राजस्थान के आपको इमेजेस मिलेंगे या ग्राफिक्स या वीडियोस मिलेंगे वो सभी आपके लिए कॉपीराइट फ्री होंगे, आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं कर सकता।
तो यहाँ पे देखिए मैं ये वाला जो इमेज है वो ले लेता हूँ, क्योंकि आपको पता है राजस्थान में ज़्यादातर ऊंट चलते हैं, ठीक है, रेगिस्तान का जहाज ऊंट, ठीक है। तो ये वाला इमेज मैं ले लेता हूं और राजस्थान में ज़्यादातर मिट्टी है और कम पानी है, तो ये वाला जो इमेज है वो सही तरीके से जो है राजस्थान को बताने की कोशिश करेगा। तो हम सेव करते हैं इसको एंड दोबारा से यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इमेज हम लोग इंसर्ट करेंगे। तो इमेज के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर मैं क्लिक करूंगा और जो हमने यहाँ पे राजस्थान की इमेज डाउनलोड करी थी उसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और राजस्थान का ये देखिए हमारा फोटो यहाँ पे अपलोड हो रहा है। अभी हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे देखिए मैंने सेलेक्ट कर लिया इसको। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो इमेज है राजस्थान का वो यहाँ पे आ चुका है। मैं इसको फुल साइज में कर देता हूँ। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों आप राजस्थान का इमेज अभी यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसके पीछे सेटिंग्स पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए एड टेक्स्ट लगा सकते हैं राजस्थान करके, ठीक है। और उसके बाद देखिए अपडेट बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब यहाँ पे एड टेक्स्ट लगाया, इमेज लगाया आपने, तो ये एक SEO का हमारा रूल एंड रेगुलेशन भी पूरा हो चुका है। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, बाकी आपको यहाँ पे देखिए दोबारा से एंटर बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको दूसरा हेडलाइन लिखना है, हियर इज टॉप फाइव, ठीक है, top five places to visit visit sorry visit in Rajasthan. Here is top five places to visit in Rajasthan करके मैंने यहाँ पे लिखा और मैं इसको दोबारा से बोल्ड कर देता हूँ एंड मैं यहाँ पे इसको भी हेडलाइन बनाने की कोशिश करूंगा। इसको हम सब हेडलाइन बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने इसको सब हेडलाइन बनाया और मैं इसको सेंटर में कर देता हूँ। इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे सब हेडलाइंस वगैरह भी लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों दोबारा एंटर बटन पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे अब आपको क्या करना है, अब आपको जाना है यहाँ पे आपने जो लिखा यहाँ पे ChatGPT में, तो उसको यहाँ पे एक बार ओपन कर लीजिए। तो मैं क्या करता हूँ, ChatGPT के अंदर मैं आता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे अब आप शुरुआत कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे इसको मैंने कॉपी किया और ये देखिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, एक बार यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप स्टार्ट कर सकते हो लिखना। तो ये देखिए हम जयपुर सिटी के बारे में लिखते हैं पहले, तो हमने यहाँ पे जयपुर वाला कॉपी किया एंड इसको हम लोग पेस्ट कर देते हैं। बस इस प्रकार से आपको करना है, जयपुर वाला, उदयपुर वाला और जो बाकी पे आपके प्लेसेस हैं वो देखिए मैं इस प्रकार से यहाँ से लिखे इसको। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने अपना कंप्लीट ब्लॉग अब लिख दिया है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, यहाँ पे देख सकते हैं top five places to visit in Rajasthan.
ठीक है। और एक बार इनको हम वापस से देख लेते हैं। आपको यहाँ पे पहला जो हेडलाइन है ये आपको हेडलाइन फर्स्ट करना है, उसके बाद आप राजस्थान के बारे में यहाँ पे लिखेंगे और राजस्थान का हमने यहाँ पे फोटो लगा दिया है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमारे टॉप फाइव प्लेसेस जो हैं उनकी लिस्ट हमने यहाँ पे लगा दी है और हमने एक एक करके यहाँ पे देखिए जयपुर, उदयपुर और उसके बाद देखिए यहाँ पे जोधपुर, जैसलमेर और पुष्कर करके हमने यहाँ पे टॉप फाइव प्लेसेस की जो पूरी जानकारी है वो भी हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी है और ये हमने कॉपी किया है यहाँ पे ChatGPT से, ठीक है। आप देखिए आपको यहाँ पे और क्या क्या चीजें ऐड करनी है। अगर आप इसका SEO ढंग से करना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे आप जयपुर का एक इमेज यहाँ पे लगाओगे तो यहाँ पे जयपुर आप यहाँ पे कॉपी करिए, जयपुर आप यहाँ पे पेस्ट करिए और उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे इमेजेस पे जाना है और देखिए टूल्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे कॉपीराइट फ्री वाला जो इमेज है वो आपको चाहिए होगा। तो आप यहाँ पे देखिए जयपुर का कोई भी इमेज ले सकते हैं जो कॉपीराइट फ्री है। और जैसे कि मैंने यहाँ पे राजस्थान के अंदर लगाया है, जैसे यहाँ पे राजस्थान वाला फोटो लगाया है, वैसे ही सेम टू सेम आप यहाँ पे जयपुर के ऊपर, आप यहाँ पे जयपुर के ऊपर या नीचे आप जहां चाहे जयपुर का एक पोस्ट यानी कि एक फोटो लगा सकते हैं, इमेज लगा सकते हैं, जिससे लोगों को जयपुर अगर वो रीड करेंगे तो उनको एक पिक्चर दिख जाएगी जयपुर की, जिससे उनके दिमाग में एक, एक पिक्चर बन जाएगा जयपुर का कि जयपुर कैसा दिखता है अगर हम वहां पे विजिट करेंगे तो, ठीक है। तो ये एक स्टेप बाय स्टेप तरीका है ब्लॉग लिखने का। एंड मैं आपको जो प्रोसेस बता रहा हूं ना दोस्तों, ये पूरा का प्रोसेस इजी टू यूज है, क्योंकि इसमें आपको खुद को रीड नहीं करना पड़ता, खुद को लिखना नहीं पड़ता, जो भी वर्क करेगा वो ChatGPT करेगा आपके लिए। ChatGPT मिनटों में आपको ब्लॉग लिख के दे रहा है, बस आपको फ्री ब्लॉग बनाना है ब्लॉगर डॉट कॉम पे एंड उसके बाद आप उसको पोस्ट कर सकते हैं और ट्रैफिक लाने के लिए आप SEO कर सकते हैं ढंग से। एंड SEO करने के साथ साथ आप गेस्ट पोस्ट कर सकते हैं, आप जो है ऑफ पेज SEO करेंगे, इसका जितना आप SEO करेंगे, गेस्ट पोस्टिंग करेंगे, उतना ही आपका ट्रैफिक यहाँ से इंक्रीज होने की चांसेस हैं। एंड ट्रैफिक कैसे इंक्रीज करते हैं उसके लिए आप बहुत सारे और वीडियोस देख सकते हैं यूट्यूब पे, जैसे आप, जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे आप ट्रैफिक को जनरेट कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं अपने ब्लॉग्स पे, ठीक है। तो I hope दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा और आपने मेरे साथ साथ अपना खुद का वर्क भी किया होगा। अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा है तो प्लीज अपना नाम और अपना सिटी का नाम जरूर टाइप करेगा ताकि मुझे पता चले कि इस वीडियो का एंड तक कौन देख रहा है। और अगर आपने इस वीडियो को एंड तक देखा है तो वीडियो के कमेंट में जाके एंड तक लिखना ताकि मुझे पता चले कि कौन पर्सन इस वीडियो को एंड तक देख रहा है। दोस्तों अगर आज का ये वीडियो आपसे आपको अच्छा लगा तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, उस चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। हमारा वन मिलियन का टारगेट है। अगर आपको लगता है कि हमारा चैनल वन मिलियन का लाइक है तो प्लीज सपोर्ट करिएगा। मैं इसी प्रकार के और वीडियोस आपके लिए लगातार लाता रहूंगा, तो इसके लिए बेल आइकन बटन भी प्रेस करिएगा ताकि अगला भी जो वीडियो आने वाला है उसका नोटिफिकेशन आप सबको पहले मिलता रहे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को पूरा देखने के लिए, मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।